जय हिंद आज मैं आपको पवन के पुरिय यांत्री क्यों को समझाऊंगा पवन कहां उत्पन होते हैं कैसे उत्पन होते हैं और कौन-कौन सी पवने होती है और किस दिशाओ से किस दिशाओ क्योर चलती है इस बारे में आप एकदम औस्पस्ट रूप से आज समझ लिजिए इससे पुर्व की कक्षाओं में मैंने आपको air pressure belts बता दिया था और साथ ही साथ मैंने आपको पवन के परकार भी बता दिये थे तो हम पीछे न जाते हुए अब उससे आगे का हम लोग देखते हैं कि और इसके अंदर में क्या-क्या रहस्त है लेकिन आपको इस वीडियो से पहले air pressure बला और wind का जरूर देख लेना चाहिए क्योंकि बिना उसके देखे हुए और बिना उस चीज को समझे हुए आप आज के पवन के यांत्रिकी को नहीं समझ पाएंगे कहां-कहां उत्पन होता है कौन-कौन सी पवने उसको समझना आपके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा देखिए सबसे पहले आप समझ लिजिए कि प्रिथिवी के ठीक बीचों बीच एक लो प्रेसर बेल्ट बनता है और आप देख रहा है कि 30 से 35 डिग्री पर एक हाई प्रेसर बेल्ट है उसको बलते हुपोस्ट उच्च दाब और उसके बाद फीर आप देखते ह 60-65 पे उप द्रूबिय निम्न दाब है और उसके बाद आप देखेंगे कि उत्री द्रूब पे यानि द्रूबिय उच्च दाब है यही स्थिती दक्षिनी कोलार्द में भी है तो आप एकदम असपस रहिएगा आप बीच में कहिएगा लो प्रेसर है एकदम उसमें कड़ होती है वह उच्च दाब में ही पैदा होती है जहां पर उच्च दाब है तो इस प्रिधि Crashłos results होता है यही प्रिषिवी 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 प् और उसका जो दिशा होता है वह लगबग एक ही प्रकार का बना रहता है सालो भर इसलिए उसको कहते हैं ग्रहिये पवने या ग्लोबल पवने इस चीज को समझने के लिए आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि इस प्रिथवी पे तापमान में विशमता होती है साथ ही साथ तापमान में विशमता के कारण बायुदाब में विशमता हो जाती है क्योंकि दो बायुदाब के विच में विशमता ही पवन के उत्पत्ती का कारक है और आप ये भी जानते हैं कि प्रिथवी अपने अक्षपे रोटेट करती रहती है पस्चिम से पूरब और सा वी ओलिस मौदे ने इसको खोजा था कि हवा जो है हवा सीधे सीधे नहीं चल पाती है इस तरह से एकदम सीधे नहीं चल पाएगी इस तरह से डारेक्शन नहीं हो पाता है क्योंकि हवा के इस साइड से या इसके इस साइड से एक फोर्स लगता है प्रिशिवी के रोटेशन क पैदा करकरके उसके पूरे उसके सुभाब को उसके दिशा को बदल देता है देखिए deflection force एक speed को नहीं बदलेगा सिर्फ दिशा को बदलता है Coriolis force अब आप यह समझे यह कि एक feral maharadet थे शेड़ा महहृत नाम का एक पbalance कि ठरह हम बेक्यारिक थे उन्होंने ही इसको हो जाथा तो देखिए फेरल का नियम क्या कहता है उसको पहले समझ लिए फिर इसको हम पूरा समझाते आपको देखिए फेरल का नियम है फेरल नाम है उनका फेरल का नियम उसको सौट कट में कहते हैं कि वह वायू की दिशा को ग्याद क करने का नियम है उन्होंने जो दिशा बताया था उन्होंने बताया था कि उट्री गुलार्द में हवाई जो है वह दाहिनी और मुर जाएगी अधरखशनी गुलार्द में अपनी बाई और घूर इसको कैसे आप निष्चित करेंगे इसके लिए एक ट्रिक मैं आपको बता दे रहा हूँ, इसको ट्रिक कहिए, तो यहाँ पर आप एस लिख लिजिए, एस को आप दो बराबर भागों में बार दीजिए, यहाँ पर जीरो डिगरी लिख दीजिए, यहाँ एक्वेटर हो गया यह, एक्वेटर, तो एक्वेटर जानते हैं कि दो गुलार्द में बाट दिया प्रितिवी को एक उत्री गुलार्द हो गया यह दक्षनी गुलार्द हो गया यह आपका उत्री गुलार्द है इसको कहेंगे उत्री गुलार्द इसको कहेंगे दक्षनी दक्षनी गुलार्द ठीक है यहां तक तो असपस्ट हो गया अब देखिए इसको मैंने कार देखिए इसका मूँ देखिए किधर गुमा हुआ है राइट हैंड की तरफ गुमा हुआ है यह राइट में है तो इसको कहेंगे राइट हैंड कि हवाओ की पत्ती होती है उच्छ वायुदाब के छेतर से उपोस्न उच्छ दाब से तो यह हवाओ किधर चलती है वहाँ लोग प्रेसर की तरफ चलेगी लोग प्रेसर बेल्ट की तरफ चलेगी तो इसमें आप समझने के लिए किसी भी एक गोलार्द का फूरा अध्यान कर लेंगे तो सबसे पहले देखिए यहां पर हाई प्रेसर बेल्ट बना हो इसको बोलते हैं उपोस्न उच्छ दाब की पेटी से हवाय दक्षिर की और चलेगी क्योंकि यहां लोग प्रेसर बेल्ट है तो दक्षिर की और चलना सुरू कर देगी दक्षिर की और चलेगी लेक इसका direction किस तरफ है दक्षिन की तरफ है जैसे हम अभी खरे हैं हम अगर यहाँ से चलना शुरू किये अगे की ओड तो ऐसे ऐसे चले अभ आप क्या करिए कि आपका दहिना किदर होगा तो दाहिना हाथ हमारा इधर है, बाया हाथ हमारा इधर है, अब आप दोनों बाहों को फैला देजिए, सारुख खान की तरह, है अंजुली, देखिए, सोरी, आप हाथ को फैला देजिए, ऐसे, और दाहिना हाथ जो है, वह आपका दाहिना हो गया, बाया हाथ माया हो गया, इधर मूर जाएगा इधर मूर जाएगा यह आप देख लिए इधर मूर जाएगी हवा तो पूरे पूरे पेटी में इसी तरह से हवा है इधर मूर्ती जाएगी इधर मूर्ती जाएगी क्योंकि इधर से फोर्स लग रहा है तो यह हो गया इसको बोलते हैं ब्यापारिक पव इसको अंग्रेजी में काते हैं devam यहां से हवाय चलेगी इसका मतलब है कि यहाँ पे तो दोनों के बैरेक्शन में अंतर हो जाएगा यह का अंतर्प lot लो प्रेशर की तरफ लेकिन आ नहीं पाएगी क्योंकि इसमें भी एक फोर्स लगेगा डिफ्लेक्शन फोर्स वह अभी इधर से ही लगेगा तो इधर से जो लगेगा तो फेरल के नुसार उनको पता है कि दक्षनी गुलार्थ की जो हवाय है वह अपने किस और मोर्ती है ले से जुग जाएगी उसके बाद यहां पर पहुंचेगी जुग करके पहुंचती है देखिए हवाय यहां पर भूमध रेखा पर एक्दम सीधे सीधे नहीं मिलती है इस तरह से नहीं मिलती है दोनों तरफ से आते हुए हवाय इस तरह से तिर्शी होकर के मिलती है कहां पर भ ऐसे भी इस शेत्र में क्या है इतना ज्याधा टेंपरेचर होता है, कि यहां की हवाय गर्म होकर सीधे उपर उठ जाती है, सीधे उपर जाएगी, उसमें vertical movement हो जाता है, यहां पर horizontal movement नहीं हो पाता है, 36-33, इसे ऐसे नहीं करके सीधे नीचे से उपर उठ जाती है तो हवाय दिशा है हुग भी इसको भी बोलेंगे दोनों गुलार्दं में एक हावा हो भी इसको बोलते हैं प्रेड्विंड क Sex News यहां पूरब से और दक्षिन से यहां पूरब से यह उत्तर पश्चिव की तरफ जा रही है तो इसको कहेंगे हैख इसको इसका किया वो करेंगे कहा से कहां जा रही है इसको हम लोग यहां पrem नेते हैं बना करके इसको हम यहां पर मिता देते ह善 अब यहीं पर आपको समझने में आसानी ओ जाएगा तो इसको समझ लिजिए गा तो आपका पूरा रहस्य ही problem हो जाएगा देखिए यह हवाय जो है ब्यापारिक हवा खलाएगी, यह अस्थाई पवन है, इस पूरे प्रथीर पे चलती है वो, इस देख रहा है, 30 से डिगरी से ले करके और 5 डिगरी के बीच में, पूरे प्रथीर पे, 30 डिगरी से ले के 5 डिगरी के बीच में चलती रहती है, उतरी और दक्षनी गुलार दोन उपोस्न उच्च दाव से विश्वतिय निम्न दाव की ओर चलती है विश्वतिय निम्न दाव की ओर चलेगी यह असपस्थ हो गया उत्री गोलार्द में इसकी दिशा कैसी होगी दिशा देख लिजिए दिशा में दो परकार का होगा एक उस्तरी गोलार्द में हो गया तो उस्तरी गोलार्द में इसकी दिशा देख लिजिए कहा से कहा चल लई है यहाँ उस्तर पूरब से आने कि North East से North East Trade Wind इसको इसलिए टों बोलते है North East Trade Wind इसको बोलते है South East Trade Wind क्योंकि एś South East से आती है Trade Wind हो गया अब ये इसकी दिशा उत्री गोलार्द में क्या हुआ? उत्तर और देख लिजिए उत्तर और पूरव से दक्षिन पस्चिम ठीक है? उत्री गोलार्द का अब दक्षिनी गोलार्द में क्या होगा? दक्षिनी गोलार्द में इसकी दिशाय देख लिजिए दक्षिन और पूर देख लिजिए दूसरा क्या हवा है यही हाई प्रेशर वाली जो बेल्ट है इससे एक और हवा पैदा होती है यह तो दक्षिन की तरफ भागा एक हवा उत्तर की तरफ भी भागेगी क्योंकि यहां भी एक लो प्रेशर बेल्ट मना हुआ है उपदुरू भी यह निम्नदाप की तरफ तो यहां से एक हवाय चलेगी वह हवाय सीधे लो प्रेशर एलपी की तरफ नहीं भाग सकती है उसका भी दिशा चेंज हो जाएगा फेरल के नियम के नुसार तो यह ऐसे नहीं चल करके उसकी दिशा आप देख रहे है कि इसके लिए दक्षिन कोन होगा इधर दक् हारी पंजाब से कोई आ रहा है तो पंजाबी और पाकिस्तान से कोई आ रहा है तो अतंगबादी उसके कोई नियम लागू नहीं होता है अब देखिए इसमें यह हवाय जो है पश्चिम से पूरब की ओर चल लाई है इसलिए इसका नाम देंगे पश्वा हवा अंग्रेज कैसे हो जाएगा इस तरह से हो जाएगा क्योंकि फैरल का नियम यहां भी लागव ओगा यह आपका दक्षनी होलार्ध है तो यहां पर यहां पर से हुप-ुअıl कहां से कहां चल लई है उपोस्न उच्चदाब से उपधुरूबिय निम्रदाब की तरफ चल लई है यहां तक तो असपस्ट है कहीं कोई दिक्कत नहीं है अब देखिए हाई प्रेसर बेल्ट से भी एक हवा चलेगी तो हाई प्रेसर बेल्ट से अब जाते हैं कि उस साइट में तो जा नहीं पाएगी जब भी चलेगी लो प्रेसर बेल्ट की तरफ भी चलेगी तो इसको भी कहते हैं एक हवा है यह हवा यहां से उठकर के सीधे यहां पर आना चाह कि रफ़ या स्साहिंट वा एक क्या होगा कि यह इस तरह से होगा इसाका वह सबसरल तरह को तो इसको पूर्भे तरह को त्य प선 को पूरवी ठीडी कूर्प शॉ सुपर्वी पावन जो तो यह हो गया उत्री पूर्वी धुरूबिये पावन और यह दक्षिन के गोलार्द में आप पहुंच जाएए तो दक्षिनी गोलार्द में आप जानते हैं कि लेफ्ट हैंड साइन में यह मूर जाती है तो इस तरह से उसका दिशा हो जाएगा इसका डिरेक्शन यह से होग तो यह दक्षिनी धुरूब है तो दक्षिनी धुरूब से उप धुरूबिये निम्रदाप की तरफ चलने वाली जो वायू है उसको क्या कहेंगे चुकि दक्षिन में इसलिए पूरवी धुरूबिये पावन यह नाम है इसका इसका नाम हो जाएगा उत्री पूर्वी देते हैं कुछ लोग इसको पूरवा पावन भी कहा देते क्योंकि पूरव से उत्पन हो रही है यह तो असपस्ट हो गया तो तीन आप देख रहे हैं यहां पे पावन है एक व्यपारिक पावन एक पच्ववा पावन एक उत्री पुर्वी धुरूबिये पावन यह तीनो पश्चिम से पूरव यहां भी चल गई दक्षनी गुलार्द में भी और देखिए दूसरा यही 35 डिगरी से लेके 60 डिगरी के बीच में चलती है पच्ववा पावन 35 से 60 के बीच में पच्ववा पावन चलेगी यह पूरे बेल्ट में चलेगी और दक्षनी गुलार्द मे भी 35 से 60 के बीच में चलेगी वो फशुवा पवण होगी उसके बार धुरूब्ये पवण देखिए धुरूब से ले करके और निम्नदाव की तरफ चलेगी तो धुरूब से निम्नदाव यानि 65 दिगरी के आसपास तक पहुंचेगी तो उसको बोलेंगे धुरूबिय पवन तो यह धुरूबिय पवन पूरे धुरूब से उत्पन होकर के यह 65 डिगरी के बीच बला छेतर में चलती है ऐसे चलती रहती है और आप ढक्षणी धुरूब में भी चलती रहती है इसलिए इसको बोलते हैं ग्रहीय सनातनी पवन इस उसके पीछे का पूरा एक रहस्त को डिकोड कर लेते हैं हम लोग उसको भी आप अच्छे धंसे समझ लीजिए लेकिन इसमें थोरा सा और समझ लीजिए कि जो पच्वा पवन है उसका नाम जो है वह उप नाम भी होता है कुछ नाविकों ने उसका नाम रखा हुआ है दक्ष पवार यानि वेस्टर्ली हो गया अब देखिए इसमें पच्वा पवन जो होते हैं जो दक्षनी गुलार्टी होती है उसका नाम थोरा सा चेंज हो जाता है जगा के अनुसार यह 40 दिग्री तक जो पहुँचती है यह 35 दिग्री को पार करके जब 40 दिग्री पे पहुँच पहुच रही है दक्षनी आख्शांस पे इसका नाम गचता चालीश इसको बोलते हैं गरजता चालीश कयोंकि यहां हैं प्रेज जह स्थे श्थे यह पूर आप देखेंगे कि इस पूरे छेत्र में आप देखेंगे कि ज्यादा से ज्यादा जो है इस पूरे छेत्र में ये देख रहे हैं महादीब है ये उत्री गोलार्द है लेकिन दक्षनी गोलार्द में आप देखेंगे कि महादीब का भाव है और यहाँ पे ज्यादा तो आप देख रहे हैं कि स तेज हो जाती है लेकिन उत्री गोलार्द में इस तरह की बहुँआलिक परस्थिति नहीं मिल पाती है इस हवा को इसलिए वह उत्तना तेज नहीं हो पाता है तो दक्षनी गोलार्द में 40 दीदिन यक्षांस पर पहुंचते है तो उसको गरज्टा 40 बहुते है और उसके इसको बोलते हैं भयंकर पचासा और साथ डिग्री तक जब पहुंचती है तो उसका स्पीड और ज्यादा हो जाता है यो तुम चीखते हुए चलता है लगता है कि जैसे कोई चीख रहा है उस तरह से चलता है एक तूम साय की आवाज निकलते रहता है उसको बोलते हैं चीखती साथा, यानि साथ दिगनी पर है, इसको आप समझ गया यह उपनाम है, किसका वेस्टर लीज का या पच्छवा पवन का ही उपनाम है, इसको आप अच्छे रंग से समझ गया है, अब आपको हम बता जाते हैं, कि जब लो प्रेसर बेल्ट, यानि वि अधिक बढ़ जाता है, और टेंपरेचर जब बढ़ता है, तो यहां से हवाय सीधे उपर उठ जाती है, सीधे उपर उठेगी, लेकिन वह उपर उठ करके, ब्रह्मान में तो बिलीन नहीं हो जाएगी, वह आकास तो उसको लिल नहीं जाएगा, वो कही ने कहीं पे, रुक विल नहीं कर सकती है, ट्रॉप पोज से नीचे रहेगी, और वहां से प्रिथिवी के घुर्णन के कारण वहाँ उत्तर ओर दक्षिन की और मूर जाएगी, तीक है, इतना आप समझ sudah गये, कहाँ से यहां से उठेगी, और वहां उपर उठ करके उंतर दक्षिन की और मूर ए और 30 30 पी पर आके उतर जाएगी दोनों गुलार्ध में इसको ठीक धन से आप समझ लिजिए यहां से उठी तो उसको बोलते हैं conveyctional current यहां से जब उठेगी ऊपर की नीचे ऊतर रही है तो पर प्रती चक्रबातिये साइ पैदा हो जाएगी जिसको बोलता है anti-cyclonic condition और प्रती चक्रबाती दसाइ क्या होती है सुसकता बहुत दिखो जाती है मौसम वहा इनिस्टेवल नहीं रहता है इसलिए वर्षा भी नहीं हो पाता है इसलिए तो 30-35 डिगरी के बीच में महादीपों के पश्रीमी छेत्र में बहुत जादा मर्वस्थल पाये बरसा नहीं शरका आपको नीचह सब्सक्राइब कोने के रूप सो बहुत ज्यादा हाइभ प्रेसर क्रिए्ट हो जाता है यानि की हाई एर प्रेसर क्रीट हो जाएगा हिआ धरातल भगर आपकर अब अनदर घुस नहीं जाएगी वह यहीं हर दो यहां पर उतरी तो यही हवाय धीरे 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 यह एक दिशा की तरफ बढ़ेगी एक दिशा तो नहीं दो दिशा की और बढ़ेगी पहले आप एक दिशा को समझ लीजिए वह बढ़ेगी विश्वत रेखिए निम्न दाप के पेटी के तरफ ऐसे बढ़ जाएगी इ इचे भी पवन चल लाई है उपर भी पवन चल लाई है है ना उपर जो चल लाई उसको जेट बोलेंगे ट्रोपिकल जेट और नेचे जो चल लाई उसको बोलेंगे व्यापारिक पवन यानि ट्रेड भी जो पस्चिम से पूरब चल लाई है इस तरह से आप समझ गए दूसर पेन कैसे चलेगा इसलिए आम बगल से बना दिये हैं अप इसको आप एक्दम आसक्र होज की रही येगा कि इस SIDE में इसका मतलब rozp समज़ेगी ग्लोब के बाहर का मैं यह इसी में है यहां से आप हवा को उठा रहे हैं यहां से चला रहे हैं यहां पर गिरा रहे हैं तो इसी को यहां से आप दिखाने के लिए हम बना दिया है इसी लिए इसी को बोलते है ट्रॉपिकल जेट यहां जेट चलती रहती है उपर और नीचे से उपर आ रहा है इसको बोलते है कान्वेक्शन नीचे ज़ा रहा है यह परतिचाकरवाती है दसाय पैदा कर दी यहां पे और फिर यहीं हवाइं यहां पे पहुचकरके इधर मुर जाती है आप देख रहें इधर ऐसे यहीं हवाइं उत्तर से दक्षिन के और चलने लगती है और इसका डायरेक्शन जो है वह उत्तरी कुदैस्त से उनका नाम थिया एंश का नाम करनि कर दिय का लिकर वह लिए या रिच्छा हेल बन गया अब देखके दूसरा क्या होगा यहां से देखे लोग प्रेशर वेल्ट है वहां से भी हवाई उपर की और उठती है यहां से हवाई प्रितिवी के घोर्णन के कारण उपर फेक दी जाती है अब यहां से जो हवाय उठेगी वह अभी आकर के high pressure पे आके उतरेगी यहां से हवाय उठेगी अब उठकर के यहां पे आकर के इस हवा से टकरा जाएगी कौँसा टॉपिकल जेट से टेंपरेट जेट इसको बोलेंग के यहां पे जो सेंट्रिफ्यूगल फोर्ज लग रहा है उसके कारण यहां कि हवा उपर उठ जा रही है और उपर उठकर के वह उतरती कहां पे है हाई प्रेशर पे और यहीं हवाय उपर उपर जो चलती है तो इसको बोलते हैं टेंपरेट इस्टरली जेट आप देख रह रही है तो तकराने से क्या होगा तकराने से क्या होगा कि यहां इधर जा सकती है नहीं हवा को उधर जाने देगा बीच में टकरा जाएगी और टकरा करके इसका मजबूरी होगा कि यह नीचे उतरेगी उपर जा नहीं सकती है प्रिथिवी उसको जाने नहीं देगा अपना अधोपतन हो जाता है, वो नीचे उतर जाते हैं, इसलिए समाज में कभी टकրाना नहीं चाहिए, अगर आप टकरा जाएंगे, तो बहुत उचाईडबी होंगे, तो नीचे उतर जाएंगे, तो घमन नहीं करना है, उपर से देखिए, यहाँ पे टकरा गई, तो टकरा गई त में और हो गई और कि यहां पे परती चक्रवात्य दसा परती चकरवातक गाई हो गई यहां पर रहाए ए法 delivery बनादिया और यहां से हमायgin चल पड़ि उसको ब्रेंगे ट्येट ti और जो हवा है उत्तर की और चल पड़ी यानि कि उत्तर तो इसका डारेक्शन बदल जाएगा पुरब की तरफ हो जाएगा पुरब की तरफ हो जाएगा पुरब की तरफ तो इसको बोलेंगे पच्छुवा पवन तो दो पवन का उत्पत्ती हो गया दो सेल का उत्पत्ती हो तो फेरल सेल या टेंपरेट सेल हो गया इसको आप अस्पस्ट की रहेगा इसको बोलते है टेंपरेट जे टेस्टरली अब देखिए एक और खोल पैदा होगा एक और सेल पैदा हो रहा है यहां से जो हवाय उठ रही है वह उत्तर भी तो जाएगी ठीक है दक्षिन तो आ होगा हुआ है यहां की दिखा उठ और वह उत्तर है गण्धा बन जाता है चाहाँ यहां अथिक सर जानते हैं कभी आपने अस्नान भी किया होगा नदी में तो देखे हुएगा कि वहां भी भावर बन जाता है तो यह भावर है अब इस भावर में भी लोग फंस जाते हैं बहुत तेज हवाई उपर से नीचे उतरती है तो भावर में कभी फंसना नहीं चाहिए भावर जो होता है वह अरिक मात्रम ही कठा हो गई पावन तो पावन जो है दीरे दीरे चलना सुरू कर देगी वह चलते चलते वह लोग प्रेसर बेल्ट की तरब चलेगी यह उपर उपर जा रहे हैं नीचे से चलेगी उसी को बोलेंगे धुरूबिये पावन यहां किरिया दक्षिनी तरफ आ गया एक सका दक्षिन की तरह उत्तर की तरफ जो गया वहां धुरूप पर आकर के उतर गया तो एक पुरा एक सेल बन गया और यहीं से हवाय जो है धुरूबिये पावन पुरूबिये पावन यह चल पड़ी लोग प्रेसर बेल्ट की और भरने के लिए तो आप द चल लए है पोल की तरफ यहां से उठ करके चल लए तो उसको बोलेंगे पोलर जेट इसको यहां से उठ गई और उसके बाद जब चली तो उसको बोलेंगे पोलर जेट और पोलर जेट जो है कहां उतर जाती है धुरूब पर उतर गई वहां पर बना दिया पोलर वर्टिक् मुझे कि इसके बीच में क्या होता है इस सेल के बीच में एर मास होता है इसको बोलता है वायूरासी एर मास इसको कहते है तो इसको बस याद रखे रहेगा कि इसके बीच में एर मास होता है ये भी एर मास है ये भी एर मास है इसको बोलेंगे बहुत ज्यादा उसन में है तो आप इसमें कुछ चीजों को और किलियर कर लिए एक तम असपास्ट रूप से नी toothpaste तो वह उपर उन जाती है और उपर से जो भायू टक्राती है और देखिये यहां से जो भायू टक्रा गई नीचे तो नीचे जो ही ओ दोनों तरफ भाग गई है ना यानि कि दोनों तरफ भागेगी और उपर से बायू टक्राएगी और नीचे उतर जाएगी इसके लिए आप एक आप देख लिए यहां पर विश्वत रेखिए निम्नदाब में यहां बायू टक्रा रही है तिर्चे रूप से आकर के वैपारी सोहाब की होती है यह तो टक्रा गई तो सीधे सीधे उपर उठ गई तो नीचे के लोग जो टक्राते हैं तो सीधे सोड़गवासी हो जाते है इसलिए इसको ध्यार में रखिए इस तक्राहट से अपने आपको बचाईएगा क्योंकि टक्राने से आप सीधे उपरी मुखी ह और काफीं यूपर जा सकते हो सकता आप नीचे लौटे ही नहीं होता है अब इसका सभाप होती यहां इभ पर यानि तरब लगाना सब्क्राइब मिलता है वहां से बर आएश्य धिरे वहां आधिक मातरा में आधिक जयों आधरता जमा हो जाती है और वह इस छेतर तक पहुंचती है तो और जादा गर्मों के ऊपर उड़ जाती है और उपर उठती है उसमें आधरता बहुत होता है इसलिए बर्सा बहुत होता है इस बुमध रेखिये छेतर में यह सभावी की रूप से का जाता है कि हर रोज बर्स आपश में जाती है धुरूबीय पवन और पचुवा पवन आपस में एक टकरा रही है धरातल के नीचे वहां थंड़ा जादा है तो चीज बनता है उसको बोलते हैं प्रांट बनेगा और वाताग्र क्या होता है उसको बोलते हैं फ्रॉंट वहां रहाने के पैसा होता है एक तरह से समझ लिजिए कि कई भी दो देश के बीच में सीमा होता है जैसे माल लेते हैं पाकिस्तान है इधर से माल लेते हैं हिंदुस्तान है अब पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों जो है आपस में कहां पर आगर के मिलेंगे कही नगई सीमा पर मिलेंगे उसी को बोलते हैं वातागर तो बातागर पैदा हो गया और यही जो बातागर है इस सीमा पर और इस सीमा पर वातागर जो मना इसी में सितोस्न कटिवंदिय चक्रवात पैदा हो जाएंगे और वो चक्रवात यहाँके खुब बरशा कराता है इस शेत्र में इसलिए यहाँपर खुब बरशा होता है पस्टिमी रोपियत तुले जलवाईy में यहाँपर खुब बरशा होता है यह दक्षनी गुलार्द में भी बहुता है इसको आप समझh गए अव आप ढूबियेप प्रेशर जब shift करेगा दक्षिन की ओर यह air pressure अस्था यह आप देख रहे हैं ना यह मार्च और सितंबर के महिने के के आसपास का यह other speedy है यह shift भी करते रहता है जून के महिना में यह सारे के सारे shift कर जाता है उत्तर की तरफ और दिसंबर के महिना में ये उत्री गुलार्दवला सारा का सारा है दक्षिनी गुलार्दवला भी ये दक्षिन की और सिफ्ट कर जाता है क्योंकि सुरिक की जो इस्थिती होती है वह अपने जगह रहता है लेकि पिर्थिवी के जो इस्थिती है वह तो बदलते रहता है ना चलती है तो ये कभी-कभी जब लगेगा तो पुराना दर्द भी उखार देता है कभी-कभी अगर आप मार खाय हुए पुलिस से या कोरोना नियम का उलंगन में अगर पुलिस ने आपको तोरा हो बनिया से या कही पे किसी गर्ल्फेंड के चक्कर में अगर उनके भाई और पिता से रण से मार खाय होंगे तो यहा जब हवा चलेगी तो पुْराना ब़ला दर्द पैदा हो जाएगा है ना इसलिए इसलिए इसको पुर्भी पवर्ण भी कहते है तो आप इतना तो समझ गहे हैं अब इसमें एक, दो चीजों को और आप समझ जाएए एक वाईज बैलेट नाम का जो विद्वान थे, उन्होंने भी वाईउ के दाब के अधार पे पताया था कि दिशा कैसा होगा, वाईज बैलिट नाम के एक विद्वाम थे, उसका नाम था वाईज बैलिट, उन्होंने क्या कहा था, दाव के आधार पे वाईू की दिशा निश्चित की थी, यह उल्टा हो जाएगा, इसको जो है आप सिधा कर लीजिए, वाईू की दिशा के आधार पर वाईू दाव निश्चित कीया था, यह इनका नियम था, निश्चित कीया था, इन्होंने क्या कहा था, कि उतनी गोलार्द में जो हवाय होती है, वाईू कैसे चलेगी, देख रहा है इधर से हवा चल रही है, तो जिधर से हवा चल रही है, उधर पीठ करके खरे हो जाईए, और पीठ करके खरे हो जाईए, और अपने हाथों को फैला दीजिए, जैसे, शारु खान फिल्मों में फैलाते हैं इस तरह से, ऐसे करके जो फैलाते हैं, तो आप भी फैला दीजिए, लेकिन करना क्या है, उधर से हवा आ रही है, तो उधर मूह नहीं करना है, उधर पीठ कर देना है, वाइज बैलेट साहब बड़े नठकट थे, यहाँ जो हवा जिदर से आ रही है, उधर मूह नहीं करते थे, उधर जाके पीठ कर देना है, आ जाओ इधर से, इधर से लगो, अब यहाँ पे देख लिजिए, इधर से हवा जो आ रही है, यहाँ से माल लेते हैं, यहाँ पे मतलब यहाँ जो प्रेशर बनेगा, वह उच्च दाब बनेगा, उसको हाइप प्रेशर बोलेगे, और जो लेफ्ट हैंड की तरफ होता है, उसको लो प्रेशर बेल्ट बोलेगे, तो यहाँ तो असपरस्ट हो गया उनका, कि उतरी गोलार्द में हवा जो उच्च दाब हवाई इधर जा रहे हैं इधर का निशान मना वा इधर जा रहे हैं वाइज बैलेट साहब दक्षिन में हवाउ का करम यह हो जाएगा प्रेसर नियुक्ता प्रेसर जाएगा तो यहां हम भी उनका बात को जीद हो जाता है तो वाइज वैलेत्स था वी हवाव का जो जो दिशा तो उसके अधार पे लेकिन निगे तो तो दोनों के अंतर को भी अस्पस्ट करतके रखिएगा एक और कोरियोलीस फोर्स क्या होता है वह डिफ्लेक्शन फोर्स है पृधिवी जब ऐसे जोर से गूमती है तो एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है उसको बोलते हैं केंद्रापसारी बॉल तो ये पूरे पृति पर लग रहा है सबसे ज्यादा लगता है भूमद रेखिये चेतर में और दीरे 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 जैसे धुरूप की तरफ बढ़ेंगे तो वह कमता जाता है है लेकिन जो कोरियोलिस फोर्स होता है वह सबसे ज्यादा विश्वत रेखा पर ही लगता है तो दोनों में अंतरस बाइंगे उसका मान बरते रहता है दूरूप पर जाके सो परसेंट हो जाता है और वह क्या करता है हवाओ के दिशा को बदल देता है उसके दिशा उसके direction पे उपरभाव ढालता है जिधर से लगेगा उधर उसको बदले जैसे हम इधर से चल रहे हैं पुई हमको पीछे से आप किसमे चल की दखानें देगा हम कि दर मूर जाएगे तो यहीं बताया है कोरियोली महोदे ने लिक रखता को यूली सफोर्स अब फिर्टीवी को आपको यहीं सेल का विश्तार यहां भी है ठीक है यह कहीं सेल है तो इस तीन को सेल जो है इसको आप छे सेल मत मानें यह कि तीन ही सेल है पूरे प्रतिवी पे क्योंकि यह एक्जाम में पूछ देता है तो इसके लिए असपस्ट रहिएगा कभी-कभी लोग लगता है कि कि कितना सेल बन जाएगा कभी यहां से यहां से अब हबातो जो है ऊपर से नीचे आ यहां से बबन रहे हैं और udah you तो कुछ लोगं के लोग को लुगता है कि चार सेल बनेगा लेकिन चार समय नहीं है इसमें दो सेल कॉमन हो जाता है यह जो सेल है यह इसमें भी सामिल है इसलिए आपको लग रहा होगा इसलिए का जाता है तीतर के दो आगे तीतर के दो पीछे तीतर बोलो कितने तीतर तो तीतर जो है वह है तो तीन ही लेकिन अगर आएसे कहेंगे 3 arguably dp3 2 더 पीछे तीतर लेकिन तो इसलिए यहां भी понятно होता है अपने हिशाब से चलता है कि होप कि इस समझ below आए होगा आपको